अब आद सोमनाद भारती की पत्नी से मार पीट और घरेलो हिंसा के मामले में चिपते फिर रहे आम आदनी पार्टी के नेताज सोमनाद भारती हाइकोर्ट से दो दिन की रहत मिलने के बाद कल देर रात अचानक दिल्ली के द्वार का थाने में पहुंचे सोमनाद भारती ने यहां पत्रकारों को अपने सफाई दी खास बात यह है कि अपनी बेगुनाही थाबित करने के लिए सोमनाद ठाने में अपने डॉगी को भी साथ लेकर आये थे अरे बई, काटो काटो, हलो, देखो, काट रहा है अगर आप सोच रहें कि सोमनाद भारती अपने पेट डॉक से मीडिया वालों को डराने की कोशिश कर रहे हैं तो हम आपको बता दें कि ऐसा नहीं है दरसल सोमनाद भारती मीडिया वालों को दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि उनका कुत्ता किसी को काटता नहीं अरे बई, काटो, काटो, हलो, देखो, काट रहा है दरसल घरेलू हिंसा के आरोपों में फसे आम आदमी पार्टी के नेता सोमनाद भारती को मीडिया वालों को ये सबूत इसलिए देना पड़ रहा है क्योंकि उनकी पत्री ने उन पर मारपीट के साथ-साथ कुट्टे से कटवाने का भी आरोप लगाया है इसलिए सोमनाद भारती अपने कुट्टे को साथ लेकर द्वारका के थाने पहुंचे थे जहां उन्होंने मीडिया वालों के सामने ऐसा तमाशा किया इससे पहले सोमनाद भारती को कल हाई कोट से बड़ी रहत मिली हाई कोट ने घरेलू हिंसा मामले में उनकी गिरफतारी पर दो दिनों के लिए रोक लगा दी राहत मिली तो सोमनाद रॉप दिखाने रात के दो बज़े थाने पहुंचे सोमनाद भारती ने उत्तरी द्वारका के थाने में तीन पन्नों का लेटर सौपा जिसमें लिखा कि वो दिल्ली में ही मौजूद हैं और किसी भी पूछताश के लिए तयार है दरसल थाने आना भी सोमनाद के लिए मजबूरी थी क्योंकि पुलिस जगह जगह उनकी तलाश में छापे मार रही थी सौमनाद भारती ने आरोप लगाए कि उनके पीछे ग्रिह मंत्राले पड़ी हुई जिस कदर से इसमें गती है पूरे प्रोसेस के अंदर और जिस कदर से मेरे घर का मेरे ओफिस का मेरे दोस्तों के घरों का मेरे सपोर्टर्स के घरों का मेरे लीगल क्लाइंट्स हैं उनको फोन करकर के पुलिस ने धाना आने को बोला है, साफ जाहिर होता है, और जो लोग मेरे घर आये थे, मेरे ओफिस आये थे, उसे उन्होंने ये बात मानी, कि हम होम मिनिस्ट्री से आये हैं, तो होम मिनिस्ट्री से लोग इंवॉल्ड हैं, किसी भी एलिगेशन में तनिक को भी तथ्य नहीं है, मेरे पास audio evidences हैं, documentary evidences हैं, मैं आपको भी दे दूँगा